चाहें कितने भी पुराने दाग दब्बे क्यों नहों चहरे पर ये मैथी से बनी क्रीम उनको लाइट डन करेगी साथ ही आपकी स्किन को पेयर और ग्लोइंग बनाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस मैथी से बनी हुई क्रीम को इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए दो चम्मच मैथी यानि फैनुगरीक सीट्स इन्हें हम एक मिक्सर जार में डाल कर इनका पाउडर बना कर तयार कर लेंगे तो मैंने मैथी का जो पाउडर है वो बना कर तयार कर लिया है मैंने इसे छाना नहीं है थोड़ा दरदरा ही रहने दिया है आप देखी सकते हैं इसके बाद में आप गैस पर एक पैन रखिए और उसमें हम एड़ करेंगे एक कप पानी और गैस की फ्रेम को ओन कर देंगे और होने देंगे इसे गरम अब हमारा जो पानी है वो हो गया है गरम तो इसमें जो हमने मैंति का पाउडर बनाया था उसे इसमें एड़ कर देंगे और अब इसको जब तक पकाएंगे जब तक के यह अपनी कौंटिटी का आधा नहीं हो जाता अब यह जो है वो अपनी कौंटिटी का आधा हो गया है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे आधा चमच, कस्तूरी, हल्दी अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब बस इसको मीडियम फ्लेम पर हम 5-7 मिनट तक पकाएंगे और 5-7 मिनट के बार में आप देखेंगे जो इसकी कौंटिटी है वो और जादा कम हो गई है तो अब हम गैस की क्लेम को आफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए इसे ही छोड़ देंगे और जब यह ठंडा हो जाएगा तब हम एक चलनी की हेल्प से इसे चान लेंगे कंटी में मैंने इसे अच्छे से चान लिया है आप देख सकती है इसमें इसे कुछ है का स्टार्च निकलता है अब इसके बाद में आपको क्या करना है इसमें एड करना 3-4 चमच गुलाब जल और फिर इसको हलका सब मिक्स कर लेना है और फिर इसमें एड़ करना है यानि air tight container में फिल करके रख लीजिए मेरे पास कुछ इस थरीके का container था तो मैंने इस में से फिल कर लिया है तो बस आपको इसे apply कर लेना है जैसे आप normally cream को apply करते हैं उस तरीके से आप इसे बना कर देखती है और मुझे comment box में ज़रू बताइए कि आपको ये video कैसी लगी यान एल थे हैं next video में तब तक की लिए thank you and bye bye